तो बहुत ताइम से मैं एक रिक्वेस्ट आ रहे थी कि नेल्स ग्रोध के उपर आप हमें वीडियो ले कि आपने शॉर्ट वीडियो बनाई या आप लॉंग भी बनाओ तो मैं फिर से हाजिर हो गई हूँ एक और नेल्स ग्रोध की वीडियो के साथ में तो आज की वीडियो म आपको फॉलो करने हैं तो फिर्स स्टेप में हम यहां पे ले रहे हैं गुण गोना पानी और आपको एक लस गुनगोना पानी लेना है आदा चम नमक डालना है और आदा कटा हूँ नीबू का जूस और नीबू की स्लाइस को भी उसी में डाल देना है तो सारे चीजों को अच्छे से मिक्स करना है दो या तीन मिनद के लिए अपने नाखोनों को उसमें डिप करके रखें और उसके बाद बाहर निकाल कर जो यी नीबो की सलाइस है उससे हलकी सी मसाज दें अपनी नाखोनों के उपर और जो डर्ट आपके फोल चुकी है वो बाहर निकल जाएगी दोस्तों अब हम बढ़ते हैं अपनी स्टेप के तरफ अब यहां पर हमें करनी है कॉल गेट से मसाज तो हमें ले रिना कॉल गेट ब्रस पे लगा के अपनी नाखोनों के उपर हलकी हलकी मसाज दें इससे दो चीज़े होंगी एक तो जो आपके नेल्स गंदिव हो चुके ह तो वह क्या होगा है यहां पर शाइन करने लग जाएंगे चमकाने लग जेगी बहुत अच्छी और दूसरा होगा यह जो अपने नाखोनों को आपने डिप करके रखा था पानी में तो वह जो डैड स्कीन है जो फूल चुकी है वह बाहर निकल जाएगी वही हमारी नेल्स को नहीं इंप्रोव होने देती है वह बढ़ने नहीं देती है वही नाखोनों को रोग देती है तो इससे क्या होगा कि आपके जो नाखोने वह बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे थारी स्टेप में हमें करने हैं ऑईलिंग अपने नेल्स की जैसे हम हेर के लिए ऑईलिंग क का ब्लड सर्कुलेशन हाई होगा और उस्ते क्या होगा आपके नाखुन बहुत जल्दी बढ़ने लग जाएंगे और देखो कि आप स्ट्रॉंग भी होंगे और शाइन भी करने लग जाएंगे जैसे कि यहाँ पर मेरे नेल साइन कर रहे हैं आपके भी करेंगे तो दोस्तों मेरी वीडियो कैसी लगी हो कॉमेक शेक्शन में बताना लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में